Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोग यहाँ पर NCERT History Class-11 की पाठ्यपुस्तक विश्व इतिहास के कुछ विषय कवर कर रहे हैं। आज आपका इसी क्रम में अध्याय नौवां है। यहाँ पर हम लोग औद्योगिक क्रांति का Part-2 कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या-क्या डिस्कस करना है। यहाँ पर हम लोगों ने Part-1 में जाना था कि औद्योगिक क्रांति की स्टार्टिंग ब्रिटेन से हुई थी और ब्रिटेन से ही औद्योगिक क्रांति की स्टार्टिंग क्यों हुई थी उसके भी कुछ कारणों पर हमने वहां पर प्रकाश डाला था। पहला कारण यह था कि वहां पर एक छत्र शासन था, यानी एक ही राजा का पूरे राज्य पर शासन था। वहां पर छोटे-छोटे स्थानीय राजा नहीं थे। इसकी वजह से पूरे राज्य पर एक ही राजा के बनाए हुए कानून लागू होते थे, जिसकी वजह से व्यापार गतिविधियां काफी ज्यादा वहां पर बढ़ी हैं। दूसरा रीजन यहाँ पर यह भी था कि वहां पर जब व्यापार गतिविधियां बढ़ी हैं तो वहां पर जो वेतन वगैरह है वो मुद्रा के रूप में दिया जाने लगा है। तो जब वेतन मुद्रा के रूप में दिया जाने लगा है तो लोगों के पास क्रय शक्ति की क्षमता आ गई है, यानी कि नई चीज़ों को खरीदने की क्षमता आ गई है। तीसरा रीजन ये था कि उसी समय वहां पर कृषि क्रांति हुई थी। कृषि क्रांति में आपने पढ़ा था कि वहां पर जो बड़े जमींदार थे उन बड़े जमींदारों ने छोटे-छोटे जो किसान हैं उनकी जमीनें हड़प ली थी। तो ऐसे जो गांव में अपनी जमीनों से बेघर हुए लोग थे उन्होंने शहरों की ओर रुख किया। इसकी वजह से भी यहाँ पर आप देखेंगे औद्योगिकरण को बढ़ावा मिला। चौथा रीजन आप, आप लोग ये जानते हैं, इसी समय में जो प्रौद्योगिकी प्रगति हुई है, जो तकनीकी का विकास हुआ है, उसने भी इस प्रगति में योगदान दिया है। तो ये सब कारण हैं। अब देखिए इन सब का प्रभाव ब्रिटेन के लोगों पर क्या पड़ा, वहां के सामाजिक जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा, वो हम यहाँ पर जानेंगे। तो यहाँ पर आपकी स्टार्टिंग है परिवर्तित जीवन, यानी ये आपकी हेड, अगली हेडिंग है परिवर्तित जीवन। अब देखिए जब आप देखेंगे कि वहां पर जब औद्योगिकरण की स्टार्टिंग हो गई है, नए नए उद्योग धंधों का विस्तार होने लगा है, तो ऐसे कई सारे लोग थे, कई सारे धनवान लोग थे ये, ये जो ये सोच रहे थे कि हम लोग भी इन्वेस्टमेंट कर दें ताकि हमें मुनाफा हो सके। तो ऐसे धनवान लोग भी बहुत थे जिन्होंने जोखिम उठाकर उद्योग धंधों में इस आशा से पूंजी निवेश किया कि इससे उन्हें मुनाफा होगा और उनके धन में कई गुना वृद्धि हो जाएगी। धन में माल, आय, सेवाओं, ज्ञान और उत्पादक कुशलता के रूप में अचानक वृद्धि हुई। सबसे पहला फैक्टर यहाँ पर निकल कर आता है परिवर्तित जीवन में। इस समय में जब औद्योगिक क्रांति हुई है उसके बाद धन में माल, आय, सेवाओं, ज्ञान और जो उत्पादक कुशलता है इसमें अचानक से वृद्धि हुई है। देखिए ये आपका पंद्रहवां पॉइंट हो जाएगा, इसे आप साथ के साथ नोट डाउन कर लीजिए। लेकिन इसका एक बहुत बुरा प्रभाव भी पड़ा। जो ये प्रगति हुई है, इस प्रगति के बावजूद जो मनुष्य हैं, मनुष्यों के सामाजिक जीवन पर इसका बहुत ज़्यादा दुष्प्रभाव पड़ा है। इससे उनके परिवार टूट गए हैं, पुराने पते बदल गए। पुराने पते, पते बदल का, बदलने का मतलब ये है कि अब लोग गांव से शहरों की ओर पलायन कर गए हैं और शहरों में उनको रहने खाने की कोई प्रॉपर व्यवस्था नहीं है। इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि पुराने पते बदल गए और लोगों को नई जगहों पर रहना पड़ा। तो यहाँ पर आप इसमें पन-, जो आपका पंद्रहवां पॉइंट है इसी में आगे लिख लेंगे। लेकिन इससे परिवार टूट गए, पुराने पते बदल गए और लोगों को नई जगहों पर रहना पड़ा। एक ही लाइन में सारी चीजें स्पष्ट हो जाएंगी कि ऐसा क्यों हुआ है।
अब यहाँ पर आगे बताया गया कि आबादी में जिस रफ्तार से बढ़ोतरी हुई, उस रफ्तार से रहन सहन के अन्य साधनों में वृद्धि नहीं हुई, क्योंकि वहाँ पर कोई प्लांट नहीं था कि भाई यहाँ पर इतनी ज़्यादा जनसंख्या यहाँ पर अचानक से आ जाएगी, गाँव से इतने ज़्यादा लोग आ जाएँगे, उनके रहने के लिए कोई व्यवस्था हम करेंगे, ऐसा कुछ प्लान नहीं था। उद्योग धंधे विकसित होते जा रहे थे, वैसे वैसे वहाँ पर गाँव से आने वालों की संख्या भी बढ़ती जा रही थी। तो इस वजह से सरकार भी वहाँ पर कोई ज़्यादा या फिर वहाँ के जो प्रशासन है वो भी कोई बहुत ज़्यादा अच्छे कदम नहीं उठा पाया है। तो यहाँ पर वही बताया गया कि आबादी जिस रफ्तार से बढ़ रही बढ़ रही थी, उस रफ्तार से वहाँ पर रहन सहन या अन्य साधनों में वृद्धि नहीं हो पाई। सफाई और स्वच्छ पेयजल की व्यवस्था में भी बढ़ती हुई शहरी आबादी के मुताबिक सुधार नहीं हुआ। जैसा कि आप अपने भारत में देखते हैं, जितने भी मेट्रोपॉलिटन सिटी हैं, एक तरफ तो वहाँ पर लाइमलाइट है, चमकती दमकती ऊंची ऊंची बिल्डिंगें हैं, वहीं दूसरी ओर वहाँ पर भी आपको झुग्गी झोपड़ी देखने को मिलती है। तो ऐसा ही नज़ारा उस समय ब्रिटेन में भी था। अब देखिए यहाँ बताया गया कि जो नए बसे लोग हैं, जो गाँव से आकर शहरों में नए बसे लोग हैं, तो नए बसे लोगों को नगरों में कारखानों के आसपास भीड़ भाड़ वाली गंदी बस्तियों में रहना पड़ा, जबकि धनवान लोग नगर छोड़कर आसपास के उप उपनगरों में साफ सुथरे मकान बनाकर रहने लगे। यहाँ पर आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर जो अमीर और गरीब के बीच की जो खाई है वो यहीं से बढ़ना स्टार्ट हो गई है। अब देखिए इसमें अगला कारक आता है मजदूर, क्योंकि औद्योगिक क्रांति की जो सफलता थी वो मजदूर पर ही निर्भर करती थी। भाई मजदूरों ने मेहनत की तभी तो उद्योग धंधों का विकास हुआ, उद्योग धंधे आगे बढ़े, तो उस मजदूर का हाल क्या था ये हम यहाँ पर जानेंगे। तो अगली आपकी हेडिंग है मजदूर। यहाँ पर बताया गया कि 1842 में किए गए एक सर्वेक्षण से यह पता चला है कि वेतनभोगी मजदूरों यानी कामगारों के जीवन की जो औसत अवधि है, ये जो शहरों का हाल बताया गया उसमें बताया गया बर्किंगम में या बर्मिंघम में पंद्रह वर्ष थी, मैनचेस्टर में सत्रह वर्ष थी और डर्बी में इक्कीस वर्ष थी। यानी इनके जीवन की जो दशा है काफ़ी ज़्यादा दयनीय थी, काफ़ी ज़्यादा खराब थी। तो यहाँ पर आप आपका सोलहवां पॉइंट है, इसको साथ के साथ नोट डाउन कर लेंगे। इसमें आप लिखेंगे 1842 में किए गए एक सर्वेक्षण से यह पता चला कि वेतनभोगी मजदूरों के जीवन की औसत अवधि बर्मिंघम में पंद्रह वर्ष, मैनचेस्टर में सत्रह वर्ष और डर्बी में इक्कीस वर्ष थी। यानी जो औसत सामाजिक जीवन होता है उससे भी काफी कम थी ये। इसके अलावा वहाँ पर आप ये देखेंगे वहाँ पर जो अपने साथ लोग अपने बीवी बच्चों को लेकर आ रहे थे, तो वहाँ पर जो भी नए बच्चे जन्म ले रहे थे उनमें भी मृत्यु दर काफ़ी ज़्यादा थी। तो वहाँ पैदा होने वाले बच्चों में से आधे तो पाँच साल की आयु प्राप्त करने से पहले ही चल बसते थे। उसका रीजन ये था कि वहाँ पर जो स्थितियाँ थी, कंडीशंस थी, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी नहीं थी। रहन सहन की स्थितियाँ काफ़ी ख़राब थी, पेयजल वगैरह का संकट था और खाद्यान्न वगैरह की भी पूर्ति नहीं हो पा रही थी। तो यहाँ पर एक ये बड़ा भी फैक्टर था। तो यहाँ पर आप आप लोग सोलह का पहला सब पॉइंट यहाँ पर लिखेंगे, वहाँ पैदा होने वाले बच्चों में से आधे तो पाँच साल की आयु प्राप्त करने से पहले ही चल बसते थे। इसके अलावा उसी समय में जो महामारियाँ हैं, उनका भी प्रकोप था। लेकिन महामारियों को लेकर वहाँ की जो प्रशासन है, उसका रवैया काफ़ी ज़्यादा उदासीन रहा। यानी कि वहाँ के प्रशासन ने महामारियों की रोकथाम के लिए कोई विशेष कदम नहीं उठाए। तो यहाँ बताया गया कि मौतें ज़्यादातर उन महामारियों के कारण होती थी, जो जल प्रदूषण से, जैसे हैजा तथा आंत्रशोथ से और वायु प्रदूषण से, जैसे क्षय रोग, इससे होती थी। यानी मौतों के होने के पीछे एक तो हैजा था, आंत्रशोथ यानी टाइफाइड था और क्षय रोग यानी ट्यूबरक्लोसिस था। क्योंकि उस समय के जो उद्योग धंधे थे तो उद्योग धंधों में ऊर्जा के लिए कोयले का इस्तेमाल होता था। जब कोयले का इस्तेमाल होगा तो पूरे वातावरण में कार्बन ही कार्बन छा जाएगा। तो ऐसे में उन्हें टीबी हो जाती थी, यानी क्षय रोग हो जाता था। तो यहाँ पर अब आप लोग सोलह का सेकंड सब पॉइंट यहाँ पर नोट डाउन करेंगे। मौतें ज़्यादातर हैजा, मौतें ज़्यादातर उन महामारियों के कारण होती थी जो जल प्रदूषण से, जैसे हैजा तथा हाथ आंतशोथ आंतशोथ से, वायु प्रदूषण से जैसे क्षय रोग से होती थी। इससे आपको स्पष्ट हो जाएगी मजदूरों को किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ा है। आगे बताया गया कि अठारह में हैजे का भीषण प्रकोप हुआ, जिसमें इकतीस हज़ार से अधिक लोग काल के गर्त में समा गए। तो एक ऐसी घटना नहीं है, कई सारी ऐसी घटनाएँ आपको देखने को मिलेंगी। अगली हेडिंग है आपकी, औरतें, बच्चे और औद्योगिकरण। ब्रिटेन की औरतों पर, वहाँ के बच्चों पर औद्योगिकरण का क्या प्रभाव पड़ा, वो हम यहाँ पर देखेंगे। सबसे पहले बात करेंगे ब्रिटेन के उस समय के ग्रामीण परिवेश की। देखिए, ब्रिटेन का उस समय का जो ग्रामीण परिवेश था, ठीक है, वैसा ही ग्रामीण परिवेश था जैसा कि भारत में एक कृषक ग्रामीण परिवार का होता है। यानी वहाँ के जो ग्रामीण परिवारों के जो बच्चे थे, वो खेतों में अपने माता पिता की सहायता करते थे, महिलाएँ भी अपने पति की खेती के काम में सहायता करती थी तो वही सब है। यानी ग्रामीण गरीबियों के बच्चे हमेशा घर में या खेत में अपने माता पिता या संबंधियों की निगरानी में तरह तरह के काम किया करते थे, जो समय, दिन या मौसम के अनुसार बदलते रहते थे। अब चूँकि आप लोगों ने पढ़ा है, जो कृषि क्रांति हुई थी, कृषि क्रांति की वजह से वहाँ पर जो बड़े जमींदार थे, उन्होंने छोटे किसानों की जमीनों को हथियार लिया था, अपने में कब्जे में ले लिया था। तो ऐसे में अधिकांश जो ग्रामीण परिवार थे, वो शहरों की ओर पलायन कर गए थे। अब चूँकि शहरों में रहने खाने की सब चीज़ की किल्लत है, ऊपर से महँगाई भी काफ़ी ज़्यादा है तो शहरों में मजबूरी में इनके बीवी और बच्चों को भी काम करना पड़ता था। और बीवी बच्चों को जो काम करना पड़ता था, वो काम काफ़ी ज़्यादा कठोर होता था। यानी कारखानों में काम लगातार कई घंटों तक करना पड़ता था और ये कठोर अनुशासन में करना पड़ता था। तरह तरह के दंड की भयावह परिस्थितियों में ये काम कराया जाता था, यानी डरा धमका कर ये काम कराया जाता था।
तो यहाँ पर वही सब चीज़ बताई गई है कि मर्दों की जो मजदूरी है मामूली होती थी, उससे घर का चल, खर्चा चलना मुश्किल था। तो ऐसे में औरतों और बच्चों को भी कुछ कमाना पड़ता था, इन्हें काम करना पड़ता था। अब देखिए यहाँ पर आप ये देखेंगे, यहाँ के जो उद्योगपति हैं वो मर्दों को हायर करने की बजाय, मर्दों को अपने कंपनी में रखने की बजाय औरतों और बच्चों को काम पर लगाना ज़्यादा पसंद करते थे। उसके दो रीजन थे। पहला रीजन ये था कि ये, ये लोग जो थे कम मजदूरी पर काम करने को एग्री हो जाते थे, तैयार हो जाते थे। दूसरी बात यह है कि ये किसी भी प्रकार से उन्हें काम करवाओ, कितनी भी घटिया परिस्थितियाँ हो, कितना भी बेकार इन्वायरमेंट हो, ये उसका विरोध नहीं करते थे। यानी वे अपने काम की घटिया परिस्थितियों के बारे में कम आंदोलित हुआ करते थे। तो ये कुछ रीजन थे कि इस वजह से वहाँ के जो उद्योगपति थे वो वहाँ की महिलाओं को, बच्चों को हायर करते थे। स्त्रियों और बच्चों को लंकाशायर और यॉर्कशायर नगरों के सूती कपड़ा उद्योग में बड़ी संख्या में काम पर लगाया जाता था। रेशम, फीते बनाने और बुनने के उद्योग धंधों में और बर्मिंघम में धातु उद्योगों में यानी बच्चों के साथ साथ औरतों को ही अधिकतर नौकरी दी जाती थी। इसके अलावा बताया गया कि बच्चों को अक्सर कपड़ा मिलों में रखा जाता था, क्योंकि वहां पर जो कपड़े की मशीनें होती हैं काफ़ी सटाकर रखी जाती थी, तो इस वजह से वहां पर जो बच्चे होते थे उनमें आसानी से उनके बीच में आ जा सकते थे, इसलिए बच्चों को कपड़ा मिलों में अधिकतर रखा जाता था। बच्चों से कई घंटों तक काम लिया जाता था, यहाँ तक कि उन्हें हर रविवार को भी मशीनें साफ करने के लिए फैक्ट्री में आना पड़ता था। कई बार बच्चे जो बच्चे बच्चे ही होते हैं, कई बार बच्चों के बाल मशीनों में फंस जाते थे, उनके हाथ कुचल जाते थे और उनकी मौत तक हो जाती थी। यानी कई बार बच्चों को नींद की झपकी आ गई, जब दस दस बारह बारह घंटे, दस घंटे से ज़्यादा ही काम लेते थे, तेरह चौदह घंटे काम लेते थे, तो ऐसे में बच्चा उसे भी थकान होने लगेगी। तो थकान होने में बच्चे को नींद की झपकी आई और बच्चा मशीन में गिर गया, और मशीन में गिरने से वो मौत के मुंह में चला गया था। तो ये सब चीज़ें वहाँ पर होती थी। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। तो देखिए हम लोग यहाँ पर सब चीज़ें केवल सुनेंगे ही नहीं, नोट डाउन भी करेंगे। सत्रहवां पॉइंट यहाँ पर लिखेंगे, उद्योगपति मर्दों की बजाय औरतों और बच्चों को अपने यहाँ काम पर लगाना अधिक पसंद करते थे, क्योंकि वे कम मजदूरी और काम की घटिया परिस्थितियों में भी काम करने को तैयार हो जाते थे। पूरी लाइन है, उद्योगपति मर्दों की बजाय औरतों और बच्चों को अपने यहाँ काम पर लगाना अधिक पसंद करते थे, क्योंकि वे कम मजदूरी और काम की घटिया परिस्थितियों में में भी काम करने को तैयार हो जाते थे। ये आपका सत्रहवां पॉइंट है।
इसी का पहला सब पॉइंट, स्त्रियों और बच्चों को लंकाशायर और यॉर्कशायर नगरों के सूती कपड़ा उद्योगों, उद्योग में बड़ी संख्या में काम पर लगाया जाता था। यह आपका सत्रह का पहला सब पॉइंट है। आगे बढ़ते हैं। इसी में सेकंड सब पॉइंट, बच्चों से कई घंटों तक काम लिया जाता था, यहां तक कि उन्हें हर रविवार को भी मशीनें साफ करने के लिए काम पर आना पड़ता था। इसी में थर्ड सब पॉइंट आप लिख लेना, कई बार तो बच्चों के बाल मशीनों फंस जाते थे, उनके हाथ कुचल जाते थे और नींद की झपकी आने से मशीनों में गिरकर उनकी मौत हो जाती थी। तो ये आपका सत्रह का थर्ड सब पॉइंट हो जाएगा। अब देखिए कोयला खानों का बताया गया है, कोयला खानों में भी अधिकतर बच्चे ही थे। तो यहाँ बताया गया है कि कोयला खानों, कोयला की खानों में काम करने के लिहाज से ये बहुत खतरनाक होती थी। खानों की छतें हैं धंस जाती थी अथवा विस्फोट हो जाती थी और चोटें लगने का भी वहां पर खतरा बना रहता था। कोयला खानों के मालिक कोयले के जो गहरे अंतिम छोर हैं उनको देखने के लिए या फिर वहां पर जाने के लिए वयस्क नहीं जा सकता है, तो इसलिए बच्चों को वो भी रखते थे। छोटे बच्चों को कोयला खानों में ट्रैपर का काम भी करना पड़ता था, यानी कोयला खानों में जब कोयला से भरे जो डिब्बे हैं इधर उधर ले ले जाए जाते थे तो बच्चे इनके दरवाजा खोलता खोलते और बंद करते थे। कभी कभी जरूरत पड़ने पर ये लोग कोल बियरर्स, कोल बियरर्स का मतलब ये कोयले को अपनी पीठ पर लाद कर भारी वजन ढोकर कोयले को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाते थे। तो ये चीज भी यहाँ पर करते थे। तो यहाँ पर आपने सत्रह का थर्ड सब पॉइंट लिख लिया है। सत्रह का चौथा सब पॉइंट आप नोट डाउन करेंगे, छोटे बच्चों को कोयला खानों में ट्रैपर का काम भी करना पड़ता था। अब देखिए यहाँ पर कुछ उद्योगपति हैं जो ये दलील देते थे कि हम बच्चों से काम क्यों ले रहे हैं। उनका कहना यह था कि बच्चे अगर अभी से फैक्ट्री के कामकाज को समझ जाएंगे तो वयस्क होकर उन्हें फैक्ट्री में काम करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ बताया गया कारखानों के मालिक बच्चों से काम लेना बहुत जरूरी समझते थे ताकि वे अभी से काम सीख कर बड़े होकर उनके लिए अच्छा काम कर सकें। मजदूर ये यानी कि जो उद्योगपति हैं उस तरह की दलील देते थे। तो यहाँ पर बताया गया यहाँ पर कुछ अभिलेख मिले ब्रिटिश फैक्ट्रियों के उस समय के। उन अभिलेखों से उल्लेख पता चलता है कि वहां पर जो फैक्ट्रियां थी उनमें अट्ठाईस फीसदी मजदूर वहां चौदह साल से कम की आयु से काम करना उन्होंने स्टार्ट किया था। आगे बताया गया औरतों को मजदूरी मिलने से न केवल वित्तीय स्वतंत्रता मिली बल्कि उनके आत्मसम्मान में भी बढ़ोतरी हुई, लेकिन इससे उन्हें जितना लाभ हुआ उससे ज्यादा हानि हुई। हानि ऐसी हुई क्योंकि उनके जो मातृत्व लाभ वाले यानी मातृत्व पीरियड जो होता है, मैटरनिटी पीरियड होता है, वो कम हो गया, यानी प्रजनन पीरियड जो है वो भी खत्म हो गया क्योंकि छुट्टी वगैरह होती नहीं थी। तो ऐसे में उनकी जो प्रजनन दर है यानी बच्चे पैदा करने की जो शक्ति है उसमें भी विनाश होने लगा।
इसका एक प्रभाव ये भी पड़ा, उनके स्वास्थ्य पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ने लगा। भाई लंबे समय तक जब कोई महिला बिना कुछ खाए पिए चौदह चौदह घंटे फैक्ट्री में काम करेगी, उसका स्वास्थ्य भी खराब होगा। स्वास्थ्य खराब होगा, अगर वो गर्भाधारण करेगी तो ऐसे में जो बच्चा पैदा होगा वो भी अल्प विकसित होगा, नहीं, कुपोषित होगा, तो बच्चे के मरने का भी खतरा बना रहेगा। तो यही कारण था कि हमने अभी स्टार्टिंग में देखा था कि वहां पर पांच साल तक का जो बच्चा था वो जिंदा रह ही नहीं पाता था और उसकी मौत हो जाती थी। तो यही सब कुछ कारण थे। तो आगे भी बताया गया है कि काम की अपमानजनक परिस्थितियों के कारण अक्सर उनके बच्चे पैदा होते ही या शैशवावस्था में ही मर जाते थे और उन्हें अपने औद्योगिक काम की वजह से मजबूर होकर शहर की घिनौनी और गंदी बस्तियों में रहना पड़ता था। तो यहाँ पर अब आप लोग अठारहवां पॉइंट यहाँ पर नोट डाउन करेंगे। इसमें लिखेंगे, इसमें आप लिखेंगे औरतों को काम की अपमानजनक परिस्थितियों के कारण, औरतों को काम की अपमानजनक, या फिर ऐसे लिख लेना, काम की अपमानजनक परिस्थितियों के कारण, काम की अपमानजनक परिस्थितियों के कारण औरतों के बच्चे पैदा होते ही या शैशवावस्था में ही मर जाते थे। ये आपका अठारहवां पॉइंट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर एक व्यक्ति और हुए हैं, चार्ल्स डिकन्स। तो चार्ल्स डिकन्स औद्योगिकरण के परिणाम स्वरूप गरीबों के लिए जो भयंकर स्थिति उत्पन्न हुई उसका संभवतः सबसे कठोर समकालीन आलोचक थे। इन्होंने अपना उपन्यास लिखा है हार्ड टाइम्स। इसमें काल्पनिक औद्योगिक नगर कोक टाउन का बड़ा सटीक वर्णन किया है। तो देखिए इनके बारे में आप नोट करके आप लिख लीजिए चार्ल्स डिकन्स के बारे में। इसमें लिख लेना नोट में, चार्ल्स डिकन्स औद्योगिकरण के सबसे कठोर समकालीन आलोचक थे। उन्होंने अपने उपन्यास हार्ड टाइम्स में एक काल्पनिक नगर, औद्योगिक नगर कोक टाउन का बड़ा सटीक वर्णन किया है। इतना लिख लेना केवल, तो समझ में आ जाएगा चार्ल्स डिकन्स कौन थे। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए हमने बच्चों की स्थिति देख ली, महिलाओं की स्थिति देख ली, अब हम लोग विरोध आंदोलन देखेंगे। अब ऐसा तो मुमकिन नहीं है कि काम की इतनी ज़्यादा विपरीत परिस्थितियां हों और कोई व्यक्ति लंबे समय तक वहां पर काम कर सके, ऐसा बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। क्योंकि जो लोग गांव से निकलकर शहरों में आए थे, अब शहरों में जब कोई मजदूर एक ही फैक्ट्री में लंबे समय तक काम करेगा तो वहां पर वो अपने आसपास के मजदूरों से भी मिलेगा। ऐसे करके संगठन बनेंगे और जब संगठन बनेंगे तो फिर जो काम की विपरीत परिस्थितियां या काम की बुरी परिस्थितियां हैं उनके खिलाफ वो लोग आवाज भी उठाएंगे, विरोध भी होगा। तो यहाँ पर भी वही हुआ।
औद्योगिकरण के प्रारंभिक दशकों का समय वही था जब फ्रांसीसी क्रांति का उद्भूत नए नए राजनीतिक विचारों का प्रसार प्रसार हो रहा था। यानी कि फ्रांसीसी जो क्रांति है उससे ये विचार निकल कर आए, स्वतंत्रता, समानता, भ्रातृत्व के विचार निकल कर आए। तो इसकी वजह से वहाँ पर एक जन चेतना हुई, यानी स्वतंत्रता, समानता, भ्रातृत्व स्थापित करने के आंदोलन ने यह दिखा दिया कि सामूहिक जन आंदोलन चलाना संभव है। तो यहाँ पर आप देखेंगे इंग्लैंड में फैक्ट्रियों में काम करने की जो कठोर परिस्थितियाँ थी, इनके विरुद्ध राजनीतिक विरोध बढ़ता जा रहा था और श्रमजीवी लोग मताधिकार प्राप्त करने के लिए आंदोलन कर रहे थे। सरकार ने इनका जो आंदोलन है उसको दबाने के लिए दमनकारी रुख अपनाया और कानून बनाकर लोगों से विरोध प्रदर्शन करने का अधिकार ही छीन लिया। तो यहाँ पर अब आप लोग क्या करेंगे, आपने अठारहवां पॉइंट लिख लिया है, अब आपका उन्नीसवां पॉइंट आएगा। अगली हेडिंग डाल दीजिए, विरोध आंदोलन। इसमें आप लिखेंगे फ्रांसीसी क्रांति के फ्रांसीसी क्रांति के स्वतंत्रता, समानता और भ्रातृत्व के विचारों ने फ्रांसीसी क्रांति के स्वतंत्रता, समानता और भ्रातृत्व के विचारों ने जन आंदोलन को प्रभावित किया। यह आपका उन्नीसवां पॉइंट हो जाएगा। उन्नीस का पहला सब पॉइंट, श्रमजीवी लोग मताधिकार प्राप्त करने के लिए आंदोलन कर रहे थे, लेकिन सरकार ने दमनकारी रुख अपनाकर कानून बनाकर लोगों से विरोध कर प्रदर्शन करने का अधिकार ही छीन लिया। ये उन्नीस का पहला सब पॉइंट हो जाएगा। विरोध के उपजने का एक कारण यह भी था कि इंग्लैंड का फ्रांस के साथ लंबे अरसे तक युद्ध चलता रहा, सत्रह सौ बानवे से लेकर अठारह सौ पंद्रह तक ये युद्ध चलता रहा है। तो ऐसे में इंग्लैंड और यूरोप के बीच में जो व्यापार होता था वो छिन्न भिन्न हो गया था, फैक्ट्रियों को मजबूरन बंद करना पड़ा था। तो ऐसे में बेरोजगारी बढ़ी। जब बेरोजगारी बढ़ी तो रोटी, मांस जैसे जो आवश्यक खाद्य पदार्थ हैं इनकी कीमतें भी बढ़ गईं, यानी औसत मजदूरी के स्तर से इनकी ज़्यादा कीमतें ज़्यादा हो गईं, यानी एक मजदूर को इन्हें क्रय करना काफ़ी मुश्किल हो गया। तो विरोध का कारण एक ये भी था। तो यहाँ पर अब आप लोग सेकंड सब पॉइंट यहाँ पर लिखेंगे, उन्नीस का सेकंड सब पॉइंट है, इंग्लैंड का फ्रांस के साथ लंबे अरसे तक ब्रैकेट में सत्रह सौ बानवे से लेकर अठारह सौ पंद्रह तक युद्ध चलता रहा, जिसके कारण जिसके कारण फैक्ट्रियों को बंद करना पड़ा फलस्वरूप फलस्वरूप बेरोजगारी में बढ़ोतरी हुई और आवश्यक खाद्य पदार्थों की कीमतें बढ़ गईं। ये आपका सेकंड पॉइंट हो जाएगा। अब देखिए, इसी समय क्या है, इसी समय जो आंदोलन हो रहे थे, उन आंदोलनों को दबाने के लिए ब्रिटेन की जो संसद है, उसने भी कुछ अधिनियम पारित किए हैं। तो ब्रिटेन की संसद ने सत्रह सौ पचानवे में दो जुड़वा अधिनियम पारित किए, जिनके अंतर्गत लोगों को भाषण या लेखन द्वारा सम्राट, संविधान या सरकार के विरुद्ध घृणा या अपमान करने के लिए उकसाना अवैध घोषित कर दिया गया और 50 से अधिक लोगों को की अनाधिकृत सार्वजनिक बैठकों पर इन्होंने रोक लगा दी। लेकिन पुराने भ्रष्टाचार यानी ओल्ड करप्शन के विरुद्ध आंदोलन बराबर चलता रहा। यहाँ पर पुराना भ्रष्टाचार शब्द का प्रयोग राजतंत्र और संसद के संबंध में किया जाता था। यानी कहने का मतलब ये था, जो ब्रिटेन की संसद थी वो ये कह रही थी कि आप जो हमारी नई व्यवस्था है, जो औद्योगिकरण की व्यवस्था, उसका विरोध मत करो, चाहे हम लोगों का विरोध कर लो। संसद के सदस्य, जिनमें भूस्वामी, उत्पादक और पेशेवर लोग शामिल थे, कामगारों को बोर्ड का अधिकार दिए जाने के खिलाफ थे। उन्होंने कॉर्न लॉज यानी अनाज के कानून का समर्थन किया। इस कानून के अंतर्गत विदेश से सस्ते अनाज के आयात पर रोक लगा दी गई, जब तक कि ब्रिटेन में इन अनाजों की कीमत में एक स्वीकृत स्तर तक वृद्धि ना हो गई हो। कहने का मतलब यह है कि जो यहाँ यहाँ के जो बड़े बड़े उत्पादक थे, जिनमें भूस्वामी थे, और आप लोग जानते हैं अठारहवीं सदी में यहाँ पर कृषि क्रांति हुई है। कृषि क्रांति के तहत यहाँ के बड़े बड़े भूस्वामियों ने छोटी जमीनों को हथिया लिया था। अब छोटी जमीनों को हथियाने के बाद वो उन्होंने कृषि में अच्छी खासी पैदावार की है। अब चूंकि ब्रिटेन के बहुत ज़्यादा औपनिवेश बने हुए थे, भारत में अफ्रीकी देशों में औपनिवेश बने हुए थे, तो ब्रिटेन वहां से चीज़ों को आयात कर लेता था। जो आयातित चीज़ें होती थी उनका मूल्य काफ़ी कम होता था, जबकि वहां पर जो ब्रिटेन में ही वहां के जो उत्पादक चीज़ें उपजा रहे थे उनका मूल्य काफ़ी ज़्यादा होता था। तो ऐसे में जो वहाँ के निवासी हैं वो बाहर से आयातित चीज़ों को लेना ज़्यादा पसंद करते थे, क्योंकि वो उनके बजट में आ जाती थी, उनके बजट फ्रेंडली होती थी। तो इस बात का इन लोगों ने विरोध किया है और यहाँ के जो भूस्वामी वगैरह हैं, उत्पादक हैं या फिर पेशेवर लोग हैं, उन लोगों ने ये कहा है कि आप जो बाहर से सस्ता अनाज आयात कर रहे हैं इस पर रोक लगा दो, ताकि हम लोग जो अपना अनाज है इस पर अच्छी खासी कीमतें वसूल कर सकें। तो ऐसे में वहाँ की महंगाई और ज़्यादा बढ़ गई है। आगे बताया गया सत्रह सौ नब्बे के दशक से पूरे देश भर में ब्रेड अथवा खाद्य के लिए दंगे होने लगे। गरीबों का मुख्य आहार ब्रेड ही था और इसकी कीमत पर ही उनके रहन सहन का स्तर भी निर्भर करता था। देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि वहाँ पर जैसे हमारे यहाँ जैसा सिस्टम नहीं है, हम लोगों के यहाँ तो हम लोग खुद अपनी रोटी बनाते हैं, ये लोग पाव रोटी खाते हैं, ब्रेड खाते हैं, यानी कि यानी कि जो आपकी बेकरी वगैरह में बनी बनी हुई ब्रेड होती है उसको खाते हैं। हमारे यहाँ की तरह ये लोग रोटी बनाना नहीं जानते हैं।
तो यहाँ पर जो ब्रेड के जो भंडार थे उन पर कब्जा कर लिया गया, उन्हें मुनाफाखोरों द्वारा लगाई गई ऊंची कीमतों से काफ़ी कम मूल्य में बेचा जाने लगा, जो आम आदमी के लिए वाजिब थी और नैतिक दृष्टि से सही भी थी। यानी तमाम जो आंदोलनकारी हैं उन्होंने क्या किया था, जो ब्रेड के भंडार थे उन पर कब्जा कर लिया था ताकि अपने मजदूर भाइयों को वो कम कीमत पर वो ब्रेड प्रोवाइड करवा सकें। ऐसे दंगे आमतौर पर युद्ध के बदतरीन वर्ष सत्रह सौ पचानवे में बार बार हुए, लेकिन इनका सिलसिला 1840 के दशक तक चलता रहा। लगभग 40 साल तक ये हाल ब्रिटेन में चलता रहा है। अब यहाँ पे वही परेशानी फिर से फिर से जिक्र किया गया है। परेशानी का एक कारण ये भी था, जिसे चकबंदी या बाड़ा पद्धति कहते हैं, जिसके द्वारा सत्रह सौ सत्तर के दशक से छोटे छोटे सैकड़ों फार्म शक्तिशाली जमींदारों के बड़े फार्मों में मिला दिए गए थे। इस पद्धति से बुरी तरह से प्रभावित हुए गरीब परिवारों ने औद्योगिक काम देने की मांग की, लेकिन उसी समय कपड़ा उद्योग में मशीनों का जो प्रचलन हुआ, इसकी वजह से मजदूर हैं उनकी संख्या में कमी आई। यानी प्रचलन से हजारों की संख्या में हथकरघा बुनकर बेरोजगार होकर गरीबी की मार झेलने को मजबूर हो गए। देखिए, कभी भी जब नई टेक्नोलॉजी आती है तो उसका उस समय असर तो पड़ता है। जैसे अपने भारत में भी हुआ था, भारत में जब राजीव गांधी कंप्यूटर लेकर आए थे तो भारत के अधिकांश नेताओं ने इसका विरोध किया था, भारत की जनता ने भी विरोध किया था। भारत की जनता को ये लगा था कि कंप्यूटर के आने से लोगों की जरूरत है वो खत्म हो जाएगी, लोगों की जरूरत रहेगी नहीं। जबकि लोग दस साल बाद इस चीज़ को समझ पाए, कंप्यूटर आने से लोगों की जरूरत कम नहीं हुई, बल्कि लोगों को और ज़्यादा रोजगार मिलना स्टार्ट हो गया। तो वही चीज़ यहाँ पर थी। यहाँ पर नई नई जब प्रौद्योगिकी आई है तो लोगों को लगा है कि अब तो हमारी नौकरी छिन गई, हमारी नौकरी खत्म हो गई। तो मजबूरी में या फिर हताशा में होकर इन लोगों ने क्या किया है, जो वहाँ के पावर लूम वगैरह हैं बुनकर, बुनकरों ने वहाँ के जो पावर लूम है उनमें आग लगा दी है। हताश होकर सूती कपड़े के बुनकरों ने लंक, लंकाशायर में पावर लूमों को नष्ट कर दिया है, क्योंकि वे समझते थे कि इन बिजली के करघों ने ही उनकी रोजी रोटी छीनी है। तो देखिए, हम लोगों ने यहाँ पे बातें बहुत सारी कर ली हैं, अब कुछ नोट डाउन कर लेते हैं। तो हमने 19 के दो पॉइंट यहाँ लिख लिए हैं। अब 19 का थर्ड सब पॉइंट आप लिखेंगे यहाँ पर, इसमें आप लिखेंगे, या फिर आप बीसवां पॉइंट कर लीजिए। ब्रिटेन की संसद ने सत्रह सौ पचानवे में दो जुड़वा अधिनियम पारित किए, जिनके अंतर्गत लोगों को भाषण या लेखन द्वारा सम्राट, संविधान या सरकार के विरुद्ध घृणा या अपमान करने के लिए उकसाना अवैध घोषित कर दिया गया। यह आपका बीसवां पॉइंट है। इसी का पहला सब पॉइंट, संसद के सदस्य जिनमें भूस्वामी, उत्पादक और पेशेवर लोग शामिल थे, कामगारों को वोट का अधिकार देने दिए जाने के खिलाफ थे। उन्होंने कॉर्न लॉज यानी अनाज के कानून का समर्थन किया। और कॉर्न लॉज को लिखवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आपको याद रहेगा, कॉर्न लॉज शब्द आएगा तो समझ जाएंगे।
आपका बीस का पहला सब पॉइंट हो जाएगा। अब देखिए इक्कीसवां पॉइंट यहाँ पर आप नोट डाउन करेंगे। सत्रह सौ नब्बे के दशक से पूरे देश भर में ब्रेड अथवा खाद्य के लिए दंगे होने लगे। इसी में सब पॉइंट, गरीबों का मुख्य आहार ब्रेड ही था। इसकी कीमत पर उनके रहन सहन का स्तर निर्भर करता था। ये आपका इक्कीसवां पॉइंट और इक्कीस का सब पॉइंट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए आपका बाईसवां पॉइंट आएगा यहाँ पर। कपड़ा उद्योग में मशीनों के प्रचलन से हजारों की संख्या में हथकरघा बुनकर बेरोजगार होकर गरीबी की मार झेलने को मजबूर हो गए। हताश होकर बुनकरों ने लंकाशायर के लंकाशायर में पावर लूमों को नष्ट कर दिया। तो आपका ये बाईसवां पॉइंट हो जाएगा। तो देखिए आप लोगों ने समझा कि विरोध के कई कारण थे। एक कारण तो यहाँ पर प्रशासनिक कारण था, दूसरा कारण यहाँ पर जो उद्योग धंधे हैं उनमें जो जो कंडीशंस थी वो ज़्यादा ख़राब थी, एक कारण ये भी था। तीसरा कारण आपने जाना है, तीसरा कारण यहाँ पर ये था कि यहाँ पर जो लोग अपने अपने खेतों से बेघर हुए थे, अपने अपने खेतों, उनके जो खेत छिन छिन गए थे, यानी कि वो बिल्कुल खेती बाड़ी से बिल्कुल ख़त्म हो गए थे, तो ऐसे लोगों ने रोजगार की डिमांड की। अब चूंकि उसी समय प्रौद्योगिकी का भी प्रचलन हो, हो पड़ा, तो प्रौद्योगिकी के आने से रोजगार में कमी आई, तो ये भी एक कारण था। अब बताया गया कि यहाँ पर यॉर्कशायर में ऊन कतरने वालों ने ऊन कतरने के ढांचों यानी सीयरिंग फ्रेम को तोड़ दिया। ये लोग परंपरागत रूप से अपने हाथों से भेड़ों के बालों की कटाई करते थे। इसी प्रकार जो नई मशीन आई थी, खलिहानी थ्रेसिंग मशीन जो आई थी, जो कि खेती से भूसी से दाना अलग करती थी, इन मशीनों को भी तोड़ दिया, दंगाइयों ने इन मशीनों को भी तोड़ दिया। एक करिश्माई व्यक्तित्व वाले जनरल नेड लुड के नेतृत्व में लुडिज्म नामक अन्य आंदोलन चलाया गया। जो लुडिज्म के समर्थक थे तो ये मशीनों की तोड़फोड़ में विश्वास नहीं करते थे, बल्कि ये न्यूनतम मजदूरी, नारी एवं बाल श्रम पर नियंत्रण, मशीनों के आविष्कार से बेरोजगार हुए लोगों के लिए काम और कानूनी तौर पर अपनी मांगें पेश करने के लिए मजदूर संघ बनाने के अधिकार की मांग करते थे। तो देखिए हम लोग यहाँ पर तेईसवां पॉइंट यहाँ पर नोट डाउन करेंगे अब आप लोग।
जनरल नेड लुड के नेतृत्व में, जनरल नेड लुड के नेतृत्व में लुडिज्म ब्रैकेट में अठारह सौ ग्यारह से सत्रह, जनरल नेड लुड के नेतृत्व में लुडिज्म के अनुयायी के अनुयायी कानूनी तौर पर अपनी मांगे पेश करने के लिए मजदूर संघ बनाने के अधिकार की भी मांग करते थे। ये आपका तेईसवां पॉइंट हो जाएगा। आगे यहां पर एक घटना का जिक्र और आया है। अगस्त 1819 में अस्सी हजार लोग अपने लिए लोकतांत्रिक अधिकारों अर्थात राजनीतिक संगठन बनाने, सार्वजनिक सभाएं करने, प्रेस की स्वतंत्रता के अधिकारों की मांग करने के लिए मैनचेस्टर में सेंट पीटर्स के मैदान में इकट्ठे हुए, लेकिन उनका बर्बरतापूर्वक दमन कर दिया गया। इसे पीटरलू के नरसंहार के नाम से जाना जाता है। जैसे वाटरलू का तो युद्ध था जो कि फ्रांस और इंग्लैंड के मध्य लड़ा गया था, इसमें फ्रांस की हार हुई थी। तो इस और ये जो घटना घटित हुई है अठारह सौ उन्नीस में, इस घटना को पीटरलू नरसंहार के नाम से जाना गया है क्योंकि इसका बर्बरतापूर्वक दमन किया था सरकार ने। तो यहां पर अब आप लोग क्या करेंगे, चौबीसवां पॉइंट यहां पर नोट डाउन करेंगे। अगस्त 1819 में अस्सी हजार लोग अपने लिए लोकतांत्रिक अधिकारों की लोकतांत्रिक अधिकारों की मांग करने के लिए मैनचेस्टर में सेंट पीटर्स मैदान में शांतिपूर्वक इकट्ठे हुए। इसी में सब पॉइंट, लेकिन उनका बर्बरतापूर्वक दमन कर दिया गया। इसे पीटरलू के नरसंहार के नाम से जाना जाता है। ये आपका चौबीसवां पॉइंट हो जाएगा। अब देखिए पीटरलू की जो घटना घटित हुई है, इसके बाद जो पहले ब्रिटिश संसद ने जो अधिनियम बनाए थे, दो अधिनियम बनाए थे, उनको निरस्त करना पड़ा है। तो पीटरलू के बाद ब्रिटिश संसद के निचले सदन हाउस ऑफ कॉमन्स को अधिक प्रतिनिधित्वकारी बनाने बनाए जाने की आवश्यकता उदारवादी राजनीतिक दलों द्वारा महसूस की गई और जुड़वा अधिनियमों यानी अठारह सौ चौबीस पच्चीस में इनको निरस्त कर दिया गया। तो देखिए चौबीस का सेकंड सब पॉइंट यहां पर आप नोट डाउन करेंगे। पीटरलू के बाद पीटरलू के बाद ब्रिटिश संसद ब्रिटिश ब्रिटिश संसद ने जुड़वा अधिनियमों को अठारह सौ चौबीस पच्चीस में निरस्त कर दिया।
पीटरलू के बाद ब्रिटिश संसद ने जुड़वा अधिनियमों को अठारह सौ चौबीस पच्चीस में निरस्त कर दिया। ये आपका चौबीस का सेकंड सब पॉइंट हो जाएगा। अब आपकी अगली हेडिंग है कानूनों के ज़रिए सुधार। अभी आपने देखा है कि वहाँ पर विरोध प्रदर्शन काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए, दंगे फसाद भी होने लगे। तो ऐसे में मजबूरी में सरकार को कुछ कानून भी लाने पड़े ताकि ये जो दंगे फसाद हो रहे थे इनको कंट्रोल किया जा सके। अठारह सौ उन्नीस में कुछ कानून बनाए गए जिनके तहत नौ वर्ष से कम की आयु वाले बच्चों से फैक्ट्रियों में काम करवाने पर पाबंदी लगा दी गई और नौ से सोलह वर्ष की आयु वाले बच्चों से काम कराने की जो सीमा है वो बारह घंटे सीमित कर दी गई। इन इन कानूनों की कमी, सबसे बड़ी कमी ये थी कि इनको प्रवर्तन कराने वाली यानी पालन कराने वाली जो अधिकार व्यवस्था है वो व्यवस्था नहीं की गई थी। यानी लेकिन इस कानून में इसका प्रवर्तन यानी कि पालन कराने के लिए आवश्यक अधिकारों की व्यवस्था यहाँ पर नहीं की गई थी। ये सबसे बड़ा डिसएडवांटेज था, जिसकी वजह से जो कानून है ये काफ़ी ज़्यादा प्रभावकारी नहीं हो पाए हैं। अठारह सौ तैंतीस में एक अधिनियम पारित किया गया है, जिसके अंतर्गत नौ वर्ष से कम आयु वाले बच्चों को केवल रेशम की फैक्ट्रियों में काम पर लगाने की अनुमति दी गई और बड़े बच्चों के लिए काम के घंटे भी इसमें सीमित कर दिए गए और कुछ फैक्ट्रियों में निरीक्षकों की व्यवस्था भी कर दी गई, जिससे कि अधिनियम के प्रवर्तन और पालन को सुनिश्चित किया जा सके। एंड में अठारह सौ सैंतालीस में तीस वर्ष से भी अधिक लंबे अरसे तक आंदोलन चलने के बाद दस घंटा विधेयक पारित किया गया है। तो देखिए यहाँ पर अब आप लोग क्या करेंगे, हमने चौबीस पॉइंट लिख लिए हैं। अब आप हेडिंग डाल लीजिए कानूनों के ज़रिए सुधार, और अब आपका पच्चीसवां पॉइंट यहाँ पर आएगा। इसमें आप लिखेंगे अठारह सौ उन्नीस में कानून बनाया गया, ऐसे लिख लेना, अठारह सौ उन्नीस में कुछ कानून बनाए गए जिनके तहत नौ वर्ष से कम की आयु वाले बच्चों से फैक्ट्रियों में काम करवाने पर पाबंदी लगाई गई। लेकिन इस कानून में इसका प्रवर्तन कराने की व्यवस्था नहीं की गई थी। यह आपका पच्चीसवां पॉइंट हो जाएगा। इसी में पहला सा पॉइंट, अठारह सौ तैंतीस में एक अधिनियम पारित किया गया जिसके अंतर्गत नौ वर्ष से कम आयु वाले बच्चों को केवल रेशम की फैक्ट्रियों में लगाने की अनुमति दी गई और बड़े बच्चों के लिए काम के घंटे सीमित कर दिए गए।
और कुछ फैक्ट्री निरीक्षकों की व्यवस्था कर दी गई। ये पूरा पॉइंट ही आएगा आपका। पच्चीस का सेकंड सब पॉइंट, अंततः अठारह में दस घंटा विधेयक पारित कर दिया गया, यानी काम करने के लिए, श्रमिकों के काम करने के लिए दस दस घंटे का दिन निश्चित कर दिया गया। दस घंटा विधेयक ब्रैकेट में लिखने, लिख लेना आप, श्रमिकों के लिए दस घंटे का दिन निश्चित। तो यहाँ तक आपने चीजें समझ ली, कौन कौन से कानून बने। अब यहाँ पे आगे बताया गया ये कानून जो बनाए हैं, बनाए गए हैं, इनकी भी कुछ सीमाएं थी, यानी ये अधिनियम कपड़ा उद्योगों पर ही लागू होते थे, खनन उद्योग पर लागू नहीं होते थे। सरकार द्वारा स्थापित अठारह सौ बयालीस के खान आयोग ने यह उजागर कर दिया कि खानों में काम करने की जो परिस्थितियां हैं वास्तव में अठारह सौ तैंतीस के अधिनियम के लागू होने से पहले कहीं अधिक खराब हो गई, क्योंकि पहले से अधिक संख्या में बच्चों को कोयला खानों में काम पर लगाया जा रहा था। अठारह सौ बयालीस के खान और कोयला खान अधिनियम ने दस वर्ष से कम आयु के बच्चों और स्त्रियों से खानों में नीचे काम लेने पर पाबंदी लगा दी। तो देखिए ये आपका छब्बीसवां पॉइंट अब आपका आएगा, यानी ये खान से संबंधित है। अठारह सौ बयालीस के खान और कोयला खान अधिनियम ने दस वर्ष से कम आयु के बच्चों और स्त्रियों से खानों में नीचे काम लेने की पाबंदी लगा दी। एक और अधिनियम आया है, सेकंड सब पॉइंट, फील्डर्स फैक्ट्री अधिनियम ने, फील्डर फैक्ट्री अधिनियम ब्रैकेट में लिख लेना अठारह सौ सैंतालीस ने अठारह साल से कम उम्र के बच्चों या फिर पूरा लिख लेना कि फील्डर फैक्ट्री अधिनियम ने अठारह सौ सैंतालीस में कानून बना दिया कि अठारह साल से कम उम्र के बच्चों और स्त्रियों से दस घंटे प्रतिदिन से अधिक काम ना लिया जाए। अब देखिए ऐसा नहीं है कि यहाँ पर इन्होंने जो निरीक्षकों की बात की थी, क्या उन निरीक्षकों से कुछ यहाँ पर इन कानूनों का पालन हो पाया? क्योंकि जो निरीक्षक होते थे इनका वेतन बहुत ज़्यादा कम होता था, तो जो भी कंपनी के प्रबंधक वगैरह होते थे उन्हें रिश्वत देकर उनका मुंह बंद करवा देते थे और मनमाने ढंग से वर्करों पर काम लेते थे। तो ऐसे में निरीक्षक जो हैं अपना काम बेहतर ढंग से नहीं कर पाए हैं और ऐसे में जो कानूनों का प्रवर्तन है वो भी प्रभावी नहीं हो पाया है। तो इनकी खामियां भी यहाँ पर बताई गई हैं। अब आगे देखिए, आगे लिखने के लिए कुछ नहीं है, बस यहाँ पर तर्क वितर्क दिए गए हैं।
औद्योगिक क्रांति के विषय में तर्क वितर्क है। कुछ लोगों ने इसको औद्योगिक क्रांति माना है, कुछ लोग इसको नहीं मानते हैं। तो बताया गया है 1970 के दशक तक इतिहासकार औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग ब्रिटेन में 1780 के दशक से 1820 के दशक के बीच औद्योगिक विकास के विस्तारों के लिए करते थे। दरअसल औद्योगिकरण की प्रक्रिया इतनी धीमी गति से हो रही थी, इसे क्रांति कहना ठीक नहीं होगा। आगे बोला गया कि इसके द्वारा पहले से मौजूद प्रक्रियाओं को ही आगे नए स्तरों तक लाया गया। इस प्रकार फैक्ट्रियों में श्रमिकों का जमा बाड़ा पहले की अपेक्षा अधिक हो गया। कहने का मतलब यह है कि कुछ लेखक ये मानते हैं कि इस समय का जो पीरियड था उसको औद्योगिकरण कहना भी ठीक नहीं है, क्योंकि उस समय औद्योगिकरण की रफ्तार जो थी वो काफ़ी ज़्यादा मंद थी, काफ़ी ज़्यादा धीमी थी। हाँ, ये जरूर हुआ था कि कुछ वर्षों में औद्योगिकरण की जो स्टार्टिंग मानी गई है उसके बाद कि कुछ वर्षों में जो फैक्ट्रियाँ वगैरह हैं उनकी संख्या बढ़ने लगी है, वहाँ पर मजदूरों का जमा बढ़ा बढ़ने लगा है। आगे बोला गया कि इंग्लैंड में परिवर्तन क्षेत्रीय तरीके से हुआ, प्रमुख रूप से लंदन, मैनचेस्टर, बर्मिंघम या न्यूकासल नगरों के चारों ओर, न कि संपूर्ण देश में। एक कारण यह भी है कि यहाँ पर जो परिवर्तन हुआ है, औद्योगिकरण जो हुआ है, उसका प्रभाव पूरे ब्रिटेन में एक जैसा नहीं रहा है। उसके कुछ शहरों में ही औद्योगिकरण हुआ है, उसके कुछ शहर ही जो है काफ़ी ज़्यादा विकसित हुए हैं, उनमें उद्योगों का विकास हुआ है, पूरे ब्रिटेन में नहीं हुआ है। एक कारण यहाँ पर यह भी है। आगे बोला गया है यहाँ पर ब्रिटेन के आयात और निर्यात में 1780 के दशक से जो तेजी से वृद्धि हुई उसका कारण यह था कि अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के कारण उत्तरी अमेरिका के साथ जो व्यापार बाधित हो गया था वो फिर से शुरू हो गया। आगे बोला गया है आर्थिक परिवर्तनों के सूचकांक ये दर्शाते हैं कि सतत औद्योगिकरण 1815 से 20 से पहले की बजाय बाद में दिखाई दिया। औद्योगिकरण को देश के धन के पूंजी निर्माण में या आधारभूत ढांचा तैयार करने में अथवा नई नई मशीनरी लगाने के लिए अधिकाधिक निवेश करने में इन सुविधाओं के कुशलतापूर्वक उपयोग के स्तरों को बढ़ाने और उत्पादकता में वृद्धि करने के साथ जोड़ा जाता है। यानी कहने का मतलब यह है कि इस समय में जो इन्वेस्टमेंट हुआ है उससे उत्पादकता बढ़ी है, ऐसा राइटरों का मानना है, ऐसा चिंतकों का या विश्लेषकों का मानना है। ब्रिटेन में औद्योगिक विकास 1815 से पहले की अपेक्षा उसके बाद अधिक तेजी से क्यों हुआ, इसके भी कुछ कारण बताए गए हैं। तो यहाँ बताया गया इतिहासकारों ने इस तथ्य की ओर इशारा किया है कि 1760 के दशक में से 1815 तक ब्रिटेन ने एक साथ दो काम करने की कोशिश की। पहला है औद्योगिकरण और दूसरा है उसने युद्ध लड़े हैं। यानी तमाम जो उपनिवेश हैं वहां पर जो युद्ध हुए हैं उसकी वजह से ब्रिटेन को काफी ज्यादा नुकसान उठाना पड़ा है। तो बोला गया कि पहला औद्योगिकरण और दूसरा यूरोप, उत्तरी अमेरिका और भारत में जो युद्ध लड़े हैं इन्होंने, इससे उन्हें काफी ज्यादा नुकसान उठाना पड़ा है। यानी ब्रिटेन 1760 के बाद लगभग 60 वर्षों में 36 वर्ष तक लड़ाई में व्यस्त रहा है। जो पूंजी निवेश के लिए उधार ली गई थी वह युद्ध लड़ने में खर्च की गई। ये भी बात यहाँ पर निकल कर आ रही है।
इसी समय जो नेपोलियन बोनापार्ट है, उसकी जो नाकाबंदी वाली नीति है, इससे भी ब्रिटेन के व्यापार पर काफ़ी ज़्यादा प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है। नेपोलियन की जो नाकाबंदी की नीति है और ब्रिटेन द्वारा उसे नाकाम करने की कोशिशों ने यूरोपीय महाद्वीप को व्यापारिक दृष्टि से अवरुद्ध कर दिया है। इससे जो ब्रिटेन से निर्यात होता था तो इससे ब्रिटेन से निर्यात होने वाले अधिकांश लक्ष्य स्थल ब्रिटेन के व्यापारियों की पहुँच से बाहर हो गए। एक कारण यहाँ पर यह भी रहा। यहाँ पर आगे बताया गया कि जो क्रांति हुई है तो क्रांति के साथ प्रयुक्त औद्योगिक शब्द है तो अर्थ की दृष्टि से बहुत सीमित है। इस दौरान जो रूपांतरण हुआ, इसके फलस्वरूप दो वर्गों को प्रधानता मिली है। पहली बात यह है कि यहाँ पर जो बुर्जुआ वर्ग है, यानी मध्यम वर्ग, इसका उदय हुआ है। क्योंकि अधिकतर जो उद्योग धंधे थे वो छोटे छोटे मध्यम वर्गीय लोगों ने ही स्थापित किए थे, जो कि बाद में बढ़, बढ़कर बड़े उद्योगों में तब्दील हो गए थे, यानी ऐसे करके वो लोग उद्योगपति बन गए थे। और दूसरा था नगरों और देहाती इलाकों में रहने वाला मजदूरों का सर्वहारा वर्ग, यानी यहाँ पर आप दो वर्ग देखेंगे, बुर्जुआ वर्ग और सर्वहारा वर्ग, और इनके बीच की ही ये खाई थी। तो देखिए हम लोग यहाँ पर कुछ चीज़ें नोट डाउन कर लेंगे तो बेटर रहेगा। हमने 25 पॉइंट लिख लिए हैं, इसी में छब्बीसवां पॉइंट यहाँ पर आप नोट डाउन करेंगे। इंग्लैंड में परिवर्तन क्षेत्रीय तरीके से हुआ। देखिए यहाँ पे हेडिंग डाल लीजिए पहले, औद्योगिक क्रांति के विषय में तर्क वितर्क। तो तर्क और वितर्क आपके सामने कुछ पॉइंट हो जाएँगे तो आप उसके ऊपर लिख पाएँगे फिर। छब्बीसवां पॉइंट आपका यही है, इंग्लैंड में परिवर्तन क्षेत्रीय तरीके से हुआ, प्रमुख रूप से लंदन, मैनचेस्टर, बर्मिंघम नगरों के चारों ओर, न कि संपूर्ण देश में। ये आपका छब्बीसवां पॉइंट हो जाएगा। सत्ताईसवां पॉइंट अब आप यहाँ पर नोट डाउन कर लेना। ब्रिटेन के आयात और निर्यात में, या फिर ऐसे लिख लेना यहाँ पर, अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के कारण, अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के कारण उत्तरी अमेरिका के साथ ब्रिटेन का जो व्यापार बाधित हुआ था वह 1780 के दशक में फिर से शुरू हो गया। यह आपका सत्ताईसवां पॉइंट हो जाएगा। आगे।
इसमें अब आपका अट्ठाईसवां पॉइंट यहाँ पर नोट डाउन करेंगे आप। ब्रिटेन 1760 के बाद अगले 60 वर्षों में से 36 वर्ष तक लड़ाई में व्यस्त रहा। जो पूंजी निवेश के लिए उधार ली गई थी, वह युद्ध लड़ने में खर्च की गई। ये आपका अट्ठाईसवां पॉइंट हो जाएगा। इसी में सब पॉइंट, नेपोलियन की नाकाबंदी की नीति और ब्रिटेन द्वारा उसे नाकाम करने की कोशिशों ने यूरोप महाद्वीप को व्यापारिक दृष्टि से अवरुद्ध कर दिया। ये अट्ठाईस का सब पॉइंट हो जाएगा। इसी में आपने अट्ठाईस में लिख लिया, अब उनतीसवां पॉइंट, औद्योगिकरण के दौरान जो रूपांतरण हुआ, औद्योगिकरण के दौरान जो रूपांतरण हुआ, इसके फलस्वरूप दो वर्गों को प्रधानता मिली। पहला था बुर्जुआ वर्ग यानी मध्यम वर्ग, और दूसरा था नगरों और देहाती इलाकों में रहने वाला मजदूरों का सर्वहारा वर्ग। ये आपका उनतीसवां पॉइंट हो जाएगा। इसी के साथ आपका ये चैप्टर समाप्त हो जाता है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।